युवा तो कह रहे हैं कि इरफान जी हम लोग का बात उठाने का बात कर रहे हैं। आज पुलिस जब मारी तो दिखे भी नहीं, एक शब्द तक नहीं बोला, बोला वैसा ही मार हुआ। आज़ाद मुल्क में अपने हक और अधिकार मांगने आए थे हम, जवाब सुनने आए थे कि क्या सिक्सटी फोर्टी चलेगा, बोले ये लाठी से जवाब मिलेगा।
फिर से मैं अपने युवाओं को कहना चाहता हूँ, किसी के बहकावे में मत आइए। ये सीपी सिंह, ये भानु, ये कौन कौन, ये लोग तो लगता है नकली लोग हैं, असली तो है ही नहीं ये लोग। अब इसकी बात में अगर युवा हमारा विश्वास करेगा तो कहाँ क्या होगा। अभी मेरे मुख्यमंत्री जी से मेरी बात हुई, मुख्यमंत्री जी एकदम चारों ओर से लोग लगे हुए हैं और इकतीस तक धरे रखे युवा, बहाली बम्पर बहाली, और आज भी पेपर में आया है बहाली, शिक्षकों के साढ़े तीन हज़ार बहाली अभी निकाले हैं हम लोग। भरिए, व्यस्त रहिए, नौकरी लीजिए, रोजगार लीजिए। irfan ansari रोजगार देगा, मैं पूछ रहा हूँ सभी को।
लोग बहाना कर दिए और नहीं तो राहुल गांधी जी का मामला उठा के बेल में चले गए। बोले सत्ता पक्ष के मंत्री और विधायक कहीं बेल में जाते हैं क्या?
बहाना नहीं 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 सुनिए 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 सुनिए, राहुल गांधी से बड़ा हमारा सरकार नहीं है, याद रखिएगा।
राहुल गांधी से बड़ा झारखंड सरकार नहीं है।
मैं बता रहा हूँ, राहुल गांधी सर्वोपरि हैं। ब्रिटिश लोगों ने हमारे हिंदुस्तानी को मारने का काम किया, ठीक है, वही भाजपा के लोग यही कर रहे हैं, हमारे हिंदुस्तानी को मार रहे हैं, चुन चुन के मार रहे हैं। जहाँ जहाँ कांग्रेस के लोग हैं, जहाँ जहाँ जनता है, वहाँ उसको मारो।
झारखंड विधानसभा का बजट सत्र समाप्त हो गया। आखिरकार वही हुआ, सिक्सटी फोर्टी ही चलता हो, जिसको फॉर्म भरना है भरे और नहीं तो जिसको पुलिस से जवाब चाहना है मिले। हमारे साथ सत्ता पक्ष के विधायक इरफान जी हैं। इरफान जी, ग्यारह सौ सवाल थे, एक सौ भी नहीं आया, दस परसेंट, एक सौ दस भी नहीं। आपको नहीं लगता है कि ऐसे चला के सदन कोई फायदा ही नहीं है?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी का जो आचरण रहा सदन में, जनता ने देखा। हमारी सरकार, हमारे मुख्यमंत्री, हमारे मंत्री पूरा प्रिपेयर थे जवाब देने का, एक एक जवाब देते। लेकिन जब से सदन चला, ये लोग मुद्दे से भटक गए।
आप लोग बहाना कर दिए और नहीं तो राहुल गांधी जी का मामला उठा के बेल में चले गए। बोले सत्ता पक्ष के मंत्री और विधायक कहीं बेल में जाते हैं क्या?
बहाना नहीं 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 सुनिए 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 सुनिए, राहुल गांधी से बड़ा हमारा सरकार नहीं है, याद रखिएगा।
राहुल गांधी से बड़ा झारखंड सरकार नहीं है।
मैं बता रहा हूँ, राहुल गांधी सर्वोपरि हैं, याद रखिए बाबा का। राहुल गांधी जी पे आँच आएगा तो सदन चलेगा, कभी सोच सकते हैं क्या?
तो कोर्ट का फैसला कोर्ट में होगा कि सदन में फरियाद लीजिएगा आप?
बाबा देखिए, कोर्ट की बात मत लाइए, यहाँ कोर्ट की बात नहीं है। संवैधानिक ढांचाओं पर किस तरह से हमले हो रहे हैं आपको पता है बाबा, मैं कोई टिप्पणी नहीं करना चाहता। अब देखिए, लोकतंत्र ही नहीं बचेगा। अब क्या सोचे राहुल गांधी को आप लोग दो दो, दो साल का सजा देके क्या सोचे?
और मजबूत हुए राहुल गांधी जी, और मजबूती के साथ उभरेंगे हमारे राहुल गांधी जी। और हमको तो लगता है कि एकदम जन सैलाब अब उमड़ पड़ेगा। जनता देख रही है, जनता उनके साथ है ना भाई। आप कितना अन्याय करे जा रहे हैं, किए जा रहे हैं भाई। अब कुछ अगर मान लीजिए हमने कुछ बोला तो उसके लिए माफ़ी है, माफ़ मांग लेंगे, और क्या होगा। तो ये सस्ता खा जाइएगा।
आधुनिक कांग्रेस जो है वो भाजपा से सीख रही है हर चीज,
भाजपा को पैदा करने वाले हम ही लोग हैं,
सीख भी रहे हैं आजकल।
सिख नहीं।
क्यों वो लोकसभा बाधित कर रहे हैं, आप विधानसभा बाधित कर रहे हैं, सत्ता पक्ष दोनों काम कर रहा है, विपक्ष हर जगह ताली बजा रहा है,
हम लोग कानून लाते हैं जनता के हित के लिए, लेकिन उस कानून के दुरुपयोग करने के लिए हम लोग कानून नहीं बनाए हैं। लेकिन भाजपा उस कानून का यूटिलाइज ना करके एकदम हमको लगता है कि डिसयूटिलाइज कहिए या मिसयूज कहिए, ये करने का काम कर रही है।
मिसयूज कर रहा है।
और मैं कहना चाहता हूँ, देश गुलाम था, मालूम है ना बाबा आपको, देश हमारा गुलाम था और अंग्रेजों ने कितने लोगों की जान ले ली, कितने लोग शहीद हुए हमारे।
हाँ। पुलिस कह रहे, आज जो छात्र आए थे विधानसभा घेरने,
ब्रिटिश ब्रिटिश कानून और एक मिनट, ब्रिटिश लोगों ने हमारे हिंदुस्तानी को मारने का काम किया। ठीक है, वही भाजपा के लोग यही कर रहे हैं, हमारे हिंदुस्तानी को मार रहे हैं, चुन चुन के मार रहे हैं। जहाँ जहाँ कांग्रेस के लोग हैं, जहाँ जहाँ जनता है वहाँ उसको मारो।
तो युवा तो कह रहे हैं कि इरफान जी हम लोग का बात उठाने का बात कर रहे हैं, आज पुलिस जब मारी तो दिखे भी नहीं, एक शब्द तक नहीं बोला, बोला वैसा ही मार हुआ। आज़ाद मुल्क में अपने हक और अधिकार मांगने आए थे हम, जवाब सुनने आए थे कि क्या सिक्सटी फोर्टी चलेगा, बोले ये लाठी से जवाब मिलेगा।
देखिए हम लोग समस्याओं को समाधान करने पर विश्वास रखते हैं, यकीन रखते हैं, और लेकिन हमें तो जानकारी नहीं है कि लाठी चला है, लेकिन अगर आप बता रहे हैं तो हम लोग देखेंगे इसको।
हम्म
हम युवाओं के साथ हैं। हम फिर से मैं कहना चाहता हूँ कि युवाओं की चिंता हमारी सरकार को है, हमारे डायनेमिक मुख्यमंत्री आदरणीय हेमंत सोरेन जी को है।
हम्म हम्म।
युवा गलत रास्ते पे ना जाए, नहीं भटके। अब सदन के बाद ही ना, इकतीस इकतीस मार्च के बाद ही ना हम लोग रोजगार देंगे। अभी भाजपा के लोग बहकाव में युवाओं को ला देते हैं और ये मीडिया में दिखाएंगे कि युवाओं पे लाठी चार्ज, पानी। अरे नहीं, हम लोग युवाओं को क्यों मारेंगे? हम तो युवाओं को गले लगाने के लिए आए हैं। हमारे मुख्यमंत्री जी गले लगाते हैं युवाओं को, हम लगाते हैं गले।
आप रघुवर दास के टाइम में कह रहे थे कि वो लोग बाहरी को गला लगाता है, अभी जब युवा कह रहे हैं कि आप लोग बाहरी को गला लगाते हैं तो कह रहे हैं नहीं हम युवाओं को गला लगा रहे हैं। कितना अंतर आ गया इरफान जी में।
देखिए बाबा, झारखंड का दुर्भाग्य है कि यहाँ के लोग इतने भोले भाले हैं।
हम्म
छत्तीसगढ़ का आदमी यहाँ मुख्यमंत्री बनता है,
हम्म
वो कभी सॉर्ट आउट नहीं किया इस मुद्दे को। अगर वो मुद्दे को सॉर्ट आउट कर दिया होता तो आज हमारा युवा सड़क पर नहीं होता, आज हमारा युवा हमें, हमारी सरकार को नहीं घेरता।
हाँ।
हम फिर से मैं अपने युवाओं को कहना चाहता हूँ, किसी के बहकावे में मत आइए। ये सीपी सिंह, ये भानु, ये कौन कौन, ये लोग तो लगता है नकली लोग हैं, असली तो है ही नहीं ये लोग। अब इसकी बात में अगर युवा हमारा विश्वास करेगा तो कहाँ क्या होगा असर? हम लोगों की बातों पे विश्वास कीजिए, थोड़ा समय दीजिए ना। अब दो साल कोविड चला गया, एक साल आया तो तरह तरह की गिद्ध लोग आ गए।
बच्चा लोग फॉर्म दिखा रहा है कि भारत के नागरिक कोई भी अप्लाई कर सकते, बोले इसमें तो दरवाज़ा और खुला हुआ है, तो कैसे हो रहा है?
ठीक है, ये बात सही है।
इकोनॉमिक्स वाला भी सब्जेक्ट को यूपीएससी लेवल का कर दिया गया।
देखिए बाबा,
बोले क्या हम टीचर बनने जा रहे हैं या आईएएस बनने जा रहे हैं? ऐसा मतलब आप लोग क्या कर रहे हैं? बोल रहा है युवा, हम लोग को कुछ समझ में नहीं आ रहा।
देखिए अभी एक पदा एक जो सीनियर ऑफिसर ने मुझे एक पेपर दिखाया। अब बताइए दुर्भाग्य है ये भाजपा के लोगों ने क्या किया उस पर अमेंडमेंट कर करके क्या लाया कि जो नियुक्तियां होंगी for Indian all are permitted, खुला है, भारतीय लोग कोई भी यहाँ आके एग्जाम दे सकते हैं।
हाँ
ठीक दूसरा कॉपी दिखाया है बिहार के लिए, ठीक है, उसमें एक एक मिनट उसमें लिखा हुआ है ऑल,
हाँ, नहीं हम समझ गए भावना आपका, नहीं नहीं समझ गए। भाजपा कुआं में कूद गया था परसों, आप मेरे साथ है, काहे नहीं कूदे?
देखिए नहीं नहीं देखिए उसमें बिहार में क्या लिखा हुआ था, ऑल the Indian, देखिए बस नहीं एक
नहीं नहीं, आप मेरा सवाल कर रहे हैं, आप कह रहे हैं कि वो भाजपा का दिन है तो भाजपा कुआं में कूदा तो आप क्यों नहीं कूदे? आपको किसने कहा था कि संशोधन नहीं कीजिए?
कर रहे हैं कर रहे हैं कर रहे हैं, हमारे मुख्यमंत्री जी करेंगे, कर रहे हैं, लोग लगे हुए हैं, दिन रात काम कर रहे हैं इस पर।
कब करेंगे?
अभी मेरे मुख्यमंत्री जी से मेरी बात हुई, मुख्यमंत्री जी एकदम चारों ओर से लोग लगे हुए हैं और इकतीस तक धैर्य रखिए युवा, बहाली बम्पर बहाली, और आज भी पेपर में आया है बहाली, शिक्षकों के साढ़े तीन हज़ार बहाली अभी निकाले हैं हम लोग। भरिए, व्यस्त रहिए, नौकरी लीजिए, रोजगार लीजिए। irfan ansari रोजगार देगा, मैं पूछ रहा हूँ सभी को, युवाओं के साथ irfan ansari है। मैं फिर से मैं कहना चाहता हूँ युवाओं को, भाजपा के बहकावे मत आओ यार। मैं भी युवा हूँ, आपकी पीड़ा समझ सकता हूँ और आपको नई मंजिल दिला कर irfan ansari रहेगा। किसी के आइए, मेरा द्वार खुला है, घेरिए हमको, मांगिए रोजगार, मैं दूंगा रोजगार आपको। आपके अच्छाई के लिए समय लग रहा है, बेहतर करने के लिए आपको समय लग रहा है। आप चाहते हैं कि झारखंडियों को रोजगार मिले, यहाँ झारखंड के रहने वाले युवाओं को रोजगार मिले, बच्चों को रोजगार मिले, मार्च तक का समय दीजिए हमको बस।
ठीक है, मार्च में अब कम ही दिन रह गया है। इस सदन में और दूसरा मुद्दा उठा था भ्रष्टाचार का। सरकार अभी तक लोकायुक्त का नियुक्ति नहीं कर रही है, मुख्य सूचना आयुक्तों का, सूचना आयुक्तों का नियुक्ति नहीं कर रही है, अल्पसंख्यक आयोग तक का नहीं हो रहा है। तो इसका कौन रोका है, क्या हो रहा है, क्यों नहीं हो रहा है?
नहीं, थोड़ा समय दीजिए बाबा, मैंने कहा ना समय दीजिए ना।
तीन साल पार कर दिए, एक साल में आप लोकसभा का चुनाव लड़ेंगे, फिर छः महीने के लिए लगेगा ये, फिर नगर निगम का चुनाव होगा, फिर आप विधानसभा का चुनाव आएंगे, आपके पास समय कहाँ है?
नहीं, जो भी समय है, ये तो बात सही है, आप सही बोल रहे हैं कि समय कम है और काम बहुत ज़्यादा है। हम लोग उसी के साथ आगे बढ़ेंगे और जिस प्रकार से आप देख रहे होंगे कि हमें काम करने नहीं दिया जाता है, हर मोड़ पर बैरियर लगा दिया गया। आज देखिए कितना दुर्भाग्य है, भारत के road construction minister, RCD minister कहिए, नितिन गडकरी साहब का आगमन झारखंड होता है और हमारे एक आदिवासी मुख्यमंत्री को नहीं बुलाया जाए उस मंच पर। आप झारखंड, झारखंड आ रहे हैं, झारखंड के मुखिया हैं हमारे मुख्यमंत्री जी, आप उनको मंच पर नहीं बुला रहे हैं। आप क्या समझ लिए हैं? ये तो मेरी मुख्यमंत्री जी का बड़प्पन है। मैं कहना चाहता हूं, हमारे सीएम साहब का धैर्य का परिचय मत लो, खून खौलता है। अरे भाई आप आए हैं, वेलकम है, आप सौगात दे रहे हैं, स्वागत है, लेकिन किसी को नीचा मत दिखाइए। मुख्यमंत्री जी ने कुछ नहीं किया। अगर irfan ansari होता मुख्यमंत्री, हम बता नहीं सकते हैं, ये अपमान है, ये बड़ा दिल मुख्यमंत्री जी का मेरे पास है। सह लिए बताइए, कम से कम ये तो समझना चाहिए कितना नीचा दिखाओगे भाई। एक आदिवासी मुख्यमंत्री को नीचा दिखा रहे हो यार, आप काम दे रहे हैं तो ठीक है, वेलकम, आपका स्वागत कर रहे हैं। गडकरी साहब बहुत अच्छे नेता हैं और अच्छा काम भी वो कर रहे हैं, वो सेकुलर को पसंद करते हैं, लेकिन उनके इर्द गिर्द जो लोग हैं बाबा, वो लोग ये सब डिफरेंसेस पैदा कर रहे हैं। भाजपा के कुछ नेता लोग, झारखंड के नेता लोग ये नीचा दिखाते हैं उनको। इतने बड़े मंत्री हैं बताइए, कभी उनके बारे में हमने कभी खिलाफ नहीं किया, लेकिन उनसे भी गलतियां ये लोग कराता है, छवि यही लोग खराब करता है। क्या होगा, हमारे आदिवासी मुख्यमंत्री हैं तो क्या हुआ, आदिवासी होना पाप है क्या?
तो कह रहे आदिवासियत की तो रक्षा ही नहीं हो रही, झारखंडियत की तो रक्षा ही नहीं कर, पूरा विपक्ष बोल रहा है, बोल रहा है niyojan niti सबके लिए खोल दिए, करे कि हम झारखंडी हितों की रक्षा कर रहे हैं।
क्या बोल दिया तो सीपी सिंह का काम करें, भानु का काम करें, बोलिए किसका काम करें बताइए? बारह सांसद का काम करें, जो सब बाहरी लोग हैं, सात आठ सब बाहरी लोग हैं, उसका काम करें। कोई इन लोगों के अंदर कोई सिंपैथी नहीं है। नीरा यादव का काम करें बताइए, सारा नियुक्ति तो युवाओं को वही खा गई, आज हितैषी बन गई। क्या कर रहे थे आप?
ठीक है, शुक्रिया। सिक्सटी फोर्टी ही चलता, सरकार ने कह दिया कि जो हम जनमत संग्रह किए हैं वही फाइनल है।
सुनिए एक मिनट, एक मिनट, एक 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 सेकंड चला दीजिएगा।
छत्तीसगढ़िया ना चलता हो, रघुवर दास ना चलता हो, हेमंत सोरेन चलता हो।
नहीं नहीं, वो तो जनता तय करेगी ना।
हाँ, पाँच साल नहीं पच्चीस साल चलता हो।
ठीक है, 25 साल चलेगी सरकार हेमंत जी की, ऐसा दावा है इरफान जी का। लेकिन जो छात्र niyojan niti को लेकर संकोच में थे, अब वो स्पष्ट हो जाएं। आप कंपटीशन कीजिए, वहाँ पे नंबर लाइए, फिर सेलेक्ट होइए। आपको स्थानीय के आधार पर किसी तरह का लाभ का अगर आप सोच रहे हैं तो वो फिलहाल नहीं मिलने वाला है। शुक्रिया।
The Followup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.